आज के ज्योतिष प्रोग्राम में एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के उपस्थित हूं। पिछले कुछ दिनों से बार-बार पूछा जा रहा है, सर शादी कब होगी, इसे कैसे पता करें, मेरा विवाह कब होगा, इसे आसानी से हम कैसे जान सकते हैं। माता-पिता के द्वारा पूछा जा रहा है, सर बच्चों की शादी की योग्य उम्र हो गई है, बार-बार प्रयास करने के बाद भी कहीं पर भी शादी का रिश्ता पक्का नहीं हो रहा है, मेरे बेटा या बेटी की शादी का रिश्ता किस समय पर पक्का हो जाएगा, इसे हम आसानी से कैसे जान सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, यदि आप जानना चाहते हैं आपके बेटा या बेटी की शादी का रिश्ता किस समय पर पक्का होगा, आपके विवाह होने का प्रबल योग किस समय पर बनेगा, तो आज के इस विडियो में बिल्कुल आसान तीन ऐसे सूत्र मैं आपको बता रहा हूं जिसके माध्यम से आप अच्छे से समझ पाएंगे कि आपकी शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल पावरफुल योग किस समय पर बनेगा। देखिए, यह एक ऐसा प्रश्न है, शादी कब होगी, विवाह कब होगा, और इस प्रश्न का बिल्कुल सटीक आंसर जानने के लिए वैदिक astrology में, ज्योतिष शास्त्र में अलग-अलग प्रकार के सूत्र हैं, अलग-अलग प्रकार के नियम हैं जिनके माध्यम से जाना जा सकता है कि किसी भी लड़का या लड़की की शादी का रिश्ता पक्का होने का निश्चित समय किस समय पर आएगा। लेकिन astrology की भाषा थोड़ी इतनी क्लिष्ट लगती है कि हर किसी व्यक्ति को समझ में नहीं आती है। लेकिन आज की इस विडियो में ऐसे सरल शब्दों में मैं आपको समझाने वाला हूं, जिन लोगों को ज्योतिष शास्त्र की, astrology की कुछ एबीसीडी भी नहीं पता हो, ऐसे लोग भी समझ सकते हैं। तीन ऐसे सूत्र बताऊंगा, जिन लोगों की कुंडली है ऐसे लोग भी जान सकते हैं, और जिन लोगों के पास कुंडली नहीं है, सिर्फ उनको अपनी राशि ही पता है, ऐसे लोग भी पता कर सकते हैं विवाह योग कब बनेगा, शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल योग कब बनेगा। तो चलिए प्रिय दर्शकों, जानकारी देने से पहले बता दूं, विशेषतः यदि आप मैरिज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक जानकारियां प्राप्त करना चाहते हैं, जैसे आपकी शादी कब, कहां, कैसे होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए कौन-कौन से चमत्कारी उपाय कर सकते हैं, तो ऐसी शास्त्र सम्मत सटीक जानकारियां निरंतर प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए आप jyotish guru ji यूट्यूब चैनल को। सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन इससे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। कोई भी मेरा नया विडियो आएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, आप आसानी से मेरे विडियो देख सकते हैं, हमेशा मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए विषय पर चलते हैं। जब किसी भी लड़का या लड़की की शादी के योग्य उम्र हो जाती है, ध्यान दें, यह जो सूत्र मैं आपको बता रहा हूं आपको उसी समय पर लागू करके देखना है जब किसी भी लड़का या लड़की की शादी के योग्य उम्र हो गई है और बार-बार बार-बार कोशिशें करने के बाद भी सफलता नहीं मिल रही हो। ऐसे समय पर मैंने जो सर्वाधिक कुंडलियों में अनुभव करके देखा है, मैंने जो रिसर्च करके देखी है, उसे मैं बहुत आसानी से आपको समझा रहा हूं।
ध्यान देना, किसी भी लड़का या लड़की की शादी की योग्य उम्र हो गई है और लाख कोशिशें करने के बाद भी सफलता नहीं मिल रही हो, ऐसे समय पर ध्यान देना, लड़कों की कुंडली में उसको शुक्र की दशा आ जाती है, महादशा हो या अंतर्दशा, और लड़कियों को गुरु की महादशा या अंतर्दशा आ जाए। ध्यान रखना है, गुरु और शुक्र यानी शुक्र लड़कों की कुंडली में राहु के साथ नहीं होना चाहिए, और किसी भी खाने में जहां पर छह नंबर लिखा हुआ हो वहां शुक्र नहीं बैठा हुआ होना चाहिए, और कुंडली के किसी भी खाने में जहां पर दस नंबर लिखा हुआ हो वहां पर गुरु नहीं बैठा होना, होना चाहिए। ध्यान देना, ये बहुत सारी कुंडलियों में मैंने अनुभव करके देखा, ये बिल्कुल सटीकता दिखाता है। किसी भी लड़का या लड़की को, लड़कों को शुक्र की महादशा या अंतर्दशा, लड़कियों को गुरु ग्रह की महादशा या अंतर्दशा। और तीसरा सूत्र है, लड़का या लड़की को बुध ग्रह की महादशा या अंतर्दशा आ जाए। ये तीन ग्रह आप नोट करके रखिए, शुक्र, गुरु और बुध ग्रह की महादशा या अंतर्दशा में सबसे ज्यादा शादी का रिश्ता पक्का होता हुआ देखा गया है। अब ये दशा कैसे जाने, जैसे आजकल कंप्यूटर से जन्म पत्रिकाएं बनती हैं, तो आप जन्म पत्रिका के पीछे देखेंगे तो विंशोत्तरी महादशा के नाम से आपको पेज मिलेगा, उसमें बिल्कुल डेट वाइज क्लियर लिखा रहता है किस ग्रह की दशा कब से कब तक है। बहुत बहुत आसानी से समझ सकते हो आप। तो ये पहला सूत्र है जो बहुत ज्यादा इफेक्टिव देखा गया है। लड़कों को शुक्र ग्रह की महादशा या अंतर्दशा, लड़कियों को गुरु ग्रह की महादशा या अंतर्दशा, या दोनों में से किसी को भी बुध ग्रह की महादशा या अंतर्दशा आए, चाहे लड़के को आए चाहे लड़की को आए, तो यह समय पीरियड शादी का रिश्ता पक्का होने का पावरफुल योग बनाता है। बस ध्यान यह रखना है कि ये तीनों ग्रह जिनका मैंने नाम बताया, ये ग्रह कुंडली में राहु के साथ नहीं हो, नीच राशि में नहीं हो, और फिर इनकी महादशा या अंतर्दशा आ जाए। दूसरा एक बहुत ही आसान तरीका है जिसके माध्यम से भी समझा जा सकता है। किसी भी लड़का या लड़की की कुंडली है, सपोज करें कि आपकी जन्म कुंडली बनी हुई है लेकिन आपको उसमें कुछ भी समझ में नहीं आता है, तो दूसरे या तीसरे पेज पे आप देखेंगे जन्म कुंडली या लग्न कुंडली के नाम से इस प्रकार का एक नक्शा बना हुआ होगा, ठीक है। अब आप देखिए, ये साइड में जो कुंडली ले रहा हूं मैं एक उदाहरण के तौर पर ले रहा हूं, ठीक है। नक्शा ऐसा कुंडली का होगा, आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी अंक लिखा हुआ हो सकता है और आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी ग्रह बैठा हुआ हो सकता है। इस बात को सबसे पहले आप समझ लीजिए, ठीक है। हम एक नक्शा ले रहे हैं उदाहरण के तौर पर। अब इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा हुआ है ना, इस खाने में आपकी कुंडली में एक से बारह तक का कोई भी नंबर लिखा हुआ हो सकता है, लेकिन हमें इस खाने से मतलब है। इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है और इस खाने में कोई भी ग्रह बैठा हुआ है, पूरे नौ ग्रहों में से कोई भी ग्रह बैठ जाए और उस ग्रह की महादशा या अंतर्दशा आ जाए, यह बहुत आसान है महादशा अंतर्दशा जानना। आपकी कुंडली के पीछे जाएंगे तो विंशोत्तरी दशा के नाम से पेज मिलेगा, उस पर डेट वाइज क्लियर लिखा रहता है। कंप्यूटर से जो जन्म पत्रिकाएं बनती है उनमें आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं।
इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है, इस खाने में कोई भी ग्रह बैठे, उस ग्रह की महादशा या अंतर्दशा आ जाए, किसी भी लड़का या लड़की की उस समय पर शादी के योग्य उम्र चल रही है, बार बार कोशिशों के बाद सफलता नहीं मिल रही, तो उस समय पीरियड में ऐसे लड़के लड़कियों का शादी का रिश्ता पक्का होने का पावरफुल योग बनता ही बनता है। इसमें भी विशेषकर शुभ ग्रह जैसे बृहस्पति है, शुक्र है, चंद्रमा है, बुध है, है ना, खास करके यह ग्रह बैठे हुए हैं इस कुंडली के जिस खाने में साथ लिखा है वहां पर, और इन ग्रहों में से किसी की महादशा या अंतर्दशा आ जाए। तीसरी कंडीशन है कि बहुत से लोगों के पास कुंडली नहीं है, वो अपनी राशि से ही जानना चाहते हैं, तो राशि से भी बहुत आसानी से जाना जा सकता है। जैसे हर साल हर साल गुरु राशि परिवर्तन करता है। अब देवगुरु बृहस्पति जैसे भी वर्तमान समय में मेष राशि में चल रहे हैं, ठीक है, एक मई को वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, ठीक है। तो गुरु जिस राशि में प्रवेश कर रहा है, जब किसी भी लड़का या लड़की की शादी की योग्य उम्र चल रही है, उस समय पर गुरु यदि उसकी राशि पर प्रवेश करता है या उसकी राशि पर चल रहा है तो विवाह का योग बनाता है। दूसरी कंडीशन है, गुरु किसी भी राशि में भ्रमण कर रहा है, लेकिन वहां से जिस किसी भी लड़का या लड़की की जो राशि है, जैसे गुरु किसी भी राशि पर चल रहा है, उससे पांचवी राशि, उससे सातवीं राशि, उससे नवी राशि वालों का विवाह योग बना देता है, क्योंकि प्रबल पूर्ण दृष्टि से देखता है। जैसे अभी मेष राशि में चल रहा है तो मेष राशि वालों का तो योग बनाएगा, मेष के साथ पांचवी राशि हो गई सिंह राशि, और सातवीं राशि हो गई तुला राशि, और नवी राशि हो गई धनु राशि। तो इन राशियों के योग बनाएगा। ऐसे ही जैसे वृषभ राशि में आएगा तो वृषभ राशि वालों का योग बना देगा, उससे पांचवी राशि हो गई कन्या राशि, सातवीं हो गई वृश्चिक राशि, नवी हो गई मकर राशि, ठीक है। तो ऐसे ये ये सूत्र हैं। astrology में और भी बहुत सारे सूत्र हैं। मैंने ये ऐसे आसान तीन सूत्र आज के आपको विडियो में बताए, इनको नोट करके रखिए, और मैं जो भी सूत्र बताता हूं उनको नोट कर लो आप। आप खुद एक दिन इतने अच्छे ज्योतिषी बन जाओगे कि किसकी, किसी की भी कुंडली देखते ही बिल्कुल सटीक प्रेडिक्ट, प्रेडिक्ट कर सकते हो कि इस लड़का या लड़की के विवाह होने का योग कब किस समय पर बनेगा। ऐसे छोटे छोटे सूत्र हैं, उनको आप नोट करके संभाल के रखिए। ये ऐसे तीन सूत्र हैं जो मैं सर्वाधिक कुंडलियों में अप्लाई करके देखता हूं और मेरा अनुभव रहा है। ऐसे और भी विविध प्रकार के सूत्र हैं जो मैं नए नए जो भी वीडियो आएंगे नई नई रिसर्च के साथ उनके माध्यम से लेकर के उपस्थित रहूंगा। तो प्रिय दर्शकों, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लो JYOTISH GURU JI YouTube channel को। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर करिएगा। और भी आप अपने आप से खुद से जानना चाहते हैं शादी कब कहां कैसे होगी, तो एक बार JYOTISH GURU JI YouTube channel की प्लेलिस्ट जाके जरूर चेक कर लीजिए। वहां से लाखों लोग लाभान्वित हो चुके हैं, आपको भी निश्चित रूपेण लाभ प्राप्त होगा। मेरे द्वारा आप अपनी जन्म पत्रिका का सटीक ज्योतिषीय विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है आप मुझे यहां पर संपर्क कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही था। देखते रहिएगा आप हमारा JYOTISH GURU JI YouTube channel.